आज की हमारे वीडियो का जो टॉपिक है वह है इंडियन और इंटरनेशनल नमबर सिस्टम स्टूदेंस हमारे एक वीडियो स्मौलेस्ट और गर्टस नमबर में दो लेकर के बताया था 7 डिजिट का नमबर, 8 डिजिट का नमबर, 9 डिजिट का नमबर और इससे भी जो बड़े बड़े नमबर होते हैं उन नमबर को कैसे पढ़ा जाता है मैंने बोला था कि मैं अपने आने वाली वीडियो में आपको बताने वाला हूं तो आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे कि बड़े से बड़े नमबर को कैसे पढ़ा जाता है बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको समझाने वाला हूँ तो वीडियो के अंतर तक बने रहें और वीडियो को अपने फ्रेंड्स ग्रूप में शेयर करना न भूले एक्जाम्पल के लिए हम एक 9 डिजिट का नमबर लेते हैं ये कोई भी रेंडम नमबर हो सकता है जैसे कि मैं यहाँ पर लेता हूँ एक नमबर 5, 2, 3, 9, 6, 3, 2, 5, और ये 2 अब जो इतना बड़ा नमबर है 9 डिजिट का नमबर है उसे पढ़ने का सही तरीका क्या है इस नमबर को पढ़ने के लिए सबसे पहले हम जो जितने भी बिजिट है यहाँ पे 9 डिजिट है हमें इन डिजिट को प्लेश देना पड़ेगा और इनकी ग्रूपिंग करनी पड़ेगी इस नमबर को कोई भी नमबर सिस्टम से मतलब कि इंडियन नमबर सिस्टम और इंटरनेशनल नमबर सिस्टम किसी से भी पढ़ा जा सकता है जो इंडियन नमबर सिस्टम है वह इंडियन सब कॉंटिनेंट की जो कंट्रीज है जैसे इंडिया है पाकिस्तान है बांगला देज सिरी लंका नेपाल वहाँ पर यूज होता है और बाकी जो countries होती है Indian subcontinent के अलावा वहाँ पे international number system use किया जाता है तो ये number को सबसे पहले हम पढ़ते हैं Indian number system में तो हम सबसे पहले Indian number system के बारे में जानते हैं सबसे पहले क्या करना है किसी भी number को read करने के लिए उसकी जो जितनी भी digits है उन digits को सबसे पहले place देना पढ़ेगा अब place कैसे देते हैं देखिए सबसे पहले place आता है ये मैं लिखता हूँ once का ये है once फिर आता है tens का ये tens फिर आता है hundred का ये ये hundred का ग्रूप हो गया फिर आता है thousand इसको बोलते है thousand thousand के बाद आएगा ten thousand इसको बोलेंगे ten ten thousand ten thousand के बाद में आता है leg का ये legs ग्रूप legs digit इसके बाद आएगा ten legs का ten legs का इसके बाद आएगा crores का ये है crore का digit और ही आ जाएगा ten crores का हमेस ये अपने places दे दिये फिर हमें क्या करना पड़ेगा इनका grouping करना पड़ेगा grouping हमेसा ये चीज ज्यान रखनी है कि यहां से शुरू होगा right digit से शुरू होगा और left digit तक जाएगा यहां से शुरू करना है और यहां पर जाना है grouping कैसे रहती है Indian number system में group आता है सबसे पहले यहां पर जो 3 digit है उनका इनका एक group बनेगा उसके बाद 2 digit आती है उसके बाद 2 digit आती है तो Indian number system में सबसे पहले 3 इनका grouping फिर 2 का फिर 2 का फिर 2 का इस इसाब से grouping रहती है grouping हमेशा left, right से शुरू करना है और left की तरफ जाना है याद रखना कभी left से शुरू करके right की तरफ मत आना अब ये group बनाया अब ये देखिए आप इसको मैं लिखता हूँ एक group है ये group 1 ये group 2 ये 3 digit का, ये 2 digit का ये group 3 है और ये group 4 है, इस टाइप से group बनाया इस group का नाम होता है ये ones ये ones का group है ये thousand का ये lakhs का और ये crores का ones group, thousand groups lakhs group और crores का group ones के group में तेन डिजिट, thousand के गुरूप में दो डिजिट, lakhs के गुरूप में दो डिजिट और crores के गुरूप में दो डिजिट रहती है अब हमने grouping तो कर लिया अभी क्या करेंगे हम यहाँ पे जो हमारा number है हम उस number को लिखेंगे तो मैं यहाँ पे number को लिखता हूँ number क्या था 5, 2, 3, 9, 6, 3, 2, 5, और 2 यह number हो गया अभी हमने जब grouping किया था तो grouping के हिसाब से हमें comma place करना पड़ेगा यह एक group यहाँ पे हमने comma place किया यह दूसरा group यहाँ पे हमने comma place किया यह तीसरा group यहाँ पे हमने comma place किया तो एक group पहला group जो है once का 3 digit comma place thousand दो डिजिट comma place यह हमारा जो पढ़ने का तरीका है उसको हमने पहले यहाँ पे सेट कर दिया है अब हुम इस नंबर को बढ़ते हैं अब यह नंबर पढ़ा कैसे जाएगा पढ़ना सुरू करना हमें राइट से लेके लेफ्ट की तरफ राइट में सबसे पहले ग्रूप आता है क्रोड का क्रोड के ग्रूप में क्या है फिफ्टी टू तो इसको कैसे रीड करेंगे फिफ्टी टू क्रोड उसके बाद में आता है लेक्स का ग्रूप लेक्स के ग्रूप में क्या है थर्टी नाइन तो थर्टी नाइन लेक्स थाउजन के ग्रुप में क्या है 63 63 थाउजन वन्स के ग्रुप में 252 तो यहाँ पर लिखेंगे 252 तो देखी इतना बड़ा नंबर है उसको बढ़ना कितना आसान हो गया है तो यह नंबर क्या हुआ 52 क्रोड 39 लेक्स 63 थाउजन और 252 अब मैं काम करता हूँ यहाँ पर एक छोटा सा और नंबर लेता हूँ और वह नंबर है 8 दिजिट का इसको कैसे पढ़ा जाएगा देखिए यह नंबर मैंने लिया 1 3 9 6 2 8 2 यह नंबर है इसको हम इंडियन नंबर सिस्टम के इसाब से पढ़ेंगे तो सबसे पहले नंबर को हम कैसे पढ़ेंगे देखिए अब इस नंबर को हम कैसे पढ़ेंगे देखिए फिर थॉजड में ADI 62 62 1000 और 821 तो देखिए कितना इजी हो गया है बड़े से बड़े नंबर को बढ़ना तो स्टुडेंट्स अब हम बात करते हैं इंट्रनेशनल नंबर सिस्टम के बारे में इसको समझने के लिए हम फिर से वही 9 डिजिट का नंबर लेते हैं वह नंबर था 5, 2, 3, 9, 6, 3, 2, 5, 2 इसी नंबर को पहले हमने इंडियन नंबर सिस्टम में पढ़ा था अब भी हम करेंगे इंट्रनेशनल नंबर सिस्टम इंट्रनेशनल नंबर सिस्टम में पढ़ने के लिए प्रोसेस तो हमें वही करना है पहले इन digits को place देना है, place देने के बाद इनका grouping करना है, grouping करने के बाद grouping के साब सम कॉमा place करेंगे और फिर इस number को पढ़ेंगे, लेकिन international number system, Indian number system से थोड़ा सा अलग होता है, तो आईए शुरू करते हैं, सबसे पहले digit को places देते हैं, अब place कौन सा आएगा, सबसे पहला place आए अंड्रेड का, अंड्रेड के बाद आएगा, थाउजन का, थाउजन के बाद आएगा, टैन थाउजन का, टैन थाउजन के बाद में, अंड्रेड थाउजन, अंड्रेड थाउजन के बाद में, मिलियन, मिलियन के बाद में, यह मिलियन के बाद में 10 मिलियन, 10 मिलियन के बाद में 100 मिलियन, 1000 यह 100,000, यह मिलियन, यह 10 मिलियन और यह 100 मिलियन, यह तो हमें पता ही है कि यह 1s है, यह 10s है, यह 100s है, यह 1000s और यह 10,000s है, अब जब हम यहाँ पर grouping करते हैं, तो वही grouping का जो pattern है, हमें राइट से लेफ्ट की तरफ जाना है, ना कि left से राइट की तरफ, इंटरनेशनल नमबर सिस्टम में grouping के लिए सबसे पहला 3 दिजिट, उसके बाद में 3 दिजिट, उसके बाद में 3 दिजिट, इंडियन नमबर सिस्टम में पहले हम 3 लेते हैं, फिर 2-2 का group बनता है, यह बन गया group 1, यह बन गया group 2, यह बन गया group 3, अभी जो group है, इस group को बोलते हैं, यह ones का group है, इसको बोलते हैं, thousands का group, इसको बोलते हैं, millions group, यह millions, millions ही आपने बहुत सुना होगा, कि इतना millions हो गया, YouTube में भी आपको दिपता है कि इतने millions सब्सक्राइब हैं, इतनी millions व्यूज हो गए हैं, तो यह वही millions millions है, जो हम आज आपको बताने जा रहे हैं, कि इसको कैसे पढ़ा जाता है, यह हमने grouping कर दिया, grouping के बाद में हम फिर से, यह number जो है, जो जिसका digit का place है, वहाँ पे इसको place करते हैं, तो देखिए, कैसे है, यह पहला number आता है, यह 5 digit, 2, 3, 9, 6, 3, 2, 5, 2, यह हमने number को places दे दिया है, अब group के इसाब से grouping तो हम कर चुके हैं, यहाँ पे comma place करते हैं, 3 digit, 3 digit और इसको read कैसे करना है, देखिए, यह 3 digit है, millions के group में, तो 5, 123, millions, उसके बाद में, 963, 963, 9, 100, 63, कौन सा group है, thousands का, thousands, once की group में क्या है, 252, तो, 252, तो देखिए, यह number को हमने international में भी पढ़ा, इंडियन में भी पढ़ा, जब इंडियन number system में पढ़ा था, तब यह number आया था, 52 crores, 39, 63, 252, international number system में, 523, 963, 222, number का value सेम है, लेकिन पढ़ने का तरीका अलग-अलग होता है, तो, इंडियन number system में भी पढ़ा, international number system में भी पढ़ा, अभी जो हमने इसके बाद में, एक 8 digit का number लिया था, उस 8 digit number को भी, हम international number system में एक बाद पढ़ेंगे, वो number क्या था, 1, 3, 9, 6, 2, 8, 2, 1, तो यह देखिए, यह 8 digit का जो number system, जो हमने एक number लिया है, इसको हम पढ़ेंगे, अब international number system में, तो सबसे पहले क्या करेंगे, grouping करेंगे, यह ones का हो गया, यह तीन, यह कौन सा हो गया, thousands का हो गया, उसके बाद का group आता है, millions का, comma place करेंगे, यह 3 digit के बाद, comma, यह 3 के बाद में, comma, अब देखिए, 13, 13 millions, 9, 160, 2000 का group है, तो thousands, once में, 821, यही नमबर जो हमने, जब इंडियन number system में पढ़ा था, वहाँ पे था, वन क्रोर, 39,062,821, तो कोई भी नमबर को, इंडियन number system में कैसे पढ़ा जाता है, और international number system में कैसे पढ़ा जाता है, यह हमने देखा है, तो देखिए, हमने जो numbers है, उनको इंडियन number system में भी पढ़ा, और international number system में भी पढ़ा, इंडियन में once होते है thousands होता है फिर legs होता है, crores होता है international number system में once है, thousands है, million है, billion है लेकिन number वही रहता है, number की value वही रहता है लेकिन इसको पढ़ने का तरीका लगोता है तो अब हम एक बार Indian और international number system को compare करते हैं कि दोनों में क्या difference हो है तो यहाँ पर हम इंडियल और इंटरनेशनल नंबर सिस्टम को compare कर लेते हैं सबसे पहले क्या आता है नंबर को places देना यहाँ पर मैं लिखता हूँ इंडियल यहाँ पर लिखता हूँ मैं इंटरनेशनल ठीक है 9 डिजिट का नंबर था तो 9 डिजिट सबसे पहले लिखते हैं एक मैं यहाँ पर एक लाइन लगा देता हूँ यह ones यह tens यह hundreds यह thousands यह ten thousands यह lakh यह ten lakh यह क्रोड और यह 10 क्रोर यहाँ पर यह वन्स यह 10 यह 100 यह थाउजंड यह 10 थाउजंड यह 100 थाउजंड यहाँ पर मिलियन 10 मिलियन और यह 100 मिलियन इसको मैं इस टाइप से अब देखिए हमने कम जो है इंडियन और इंटरनेशन में सबसे पहले ग्रूपिंग किया था इंडियन में पहला ग्रूप कौन सा आता है त्री डिजिट इसको बोलते हैं वन्स का ग्रूप उसके बाद में टू डिजिट शुरू हो जाती है यह टू डिजिट थाउजंड ग्रूप फिर उसके बाद टू डिजिट का ग्रूप बनता है इसको बोलते हैं लेक्स फिर टू डिजिट का एक ग्रूप बनता है इसको बोलते हैं ग्रोर्स का ग्रूप लेकर इंटरनेशनल नंबर सिस्टम में क्या था तीन का ग्रूप तीन का ग्रूप तीन का ग्रूप बनता है यह जो तीन का ग् उसके बाद जो गुरुप आता है, यह आता है 3 का, इसको बोलते हैं, millions का गुरुप, तो देखिये, दॉन नंबर सिस्टम में, once तो रहता ही है, tens भी रहता है, hundreds भी रहता है, thousand भी रहता है, ten thousand भी रहता है, यहां तक दॉनके नंबर सिस्टम, same रहते हैं, इनको read करने का तरीका सेम ही है उसके बाद में यहाँ पर लेक रहता है यहाँ पर 100,000 होता है 10 लेक होता है million हो जाता है क्रोड 10 million और 10 क्रोड 100 million तो यहाँ पर आप चीज देखिए अगर मैं बोलता हूँ कि 100,000 100,000 का है international number system में Indian number system में कितना हो जाएगा यह हो जाएगा वन लेक इसके बाद आता है 1 million international number system में इंडियन number system में कितना हो जाएगा 10 लेक उसके बाद आता है 10 million यह इंडियन number system में कितना हो जाएगा 1 क्रोड और जब मैं बात करता हूँ 100 million यह इंडियन number system में होता है 10 क्रोड तो अभी आपको यह बहुत ही आराम से और अच्छे से समझ में आ गया होगा कि इंडियन number system इंटरनेशनल number system मिलियन क्या होते हैं बिलियन क्या होते हैं क्रोड क्या होते हैं आपस में एक दूसरे का कि एक million में कितना legs होता है एक million में कितना crores होता है थाूजेन कितना डेता है legs कितना डेता है यह ब आपको वह बहुत ही बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा तो students अब आप कोई भी number को चाहे कितना भी बड़ा number क्यों ना हो उचको Indian और International number system में बड़े आसानी से पढ़ सकते हैं मैं आपको आज फिर एक number दे रहा हूँ 5 3 4 9 8 7 1 5 और 9 देखे यह एक 9 लिजिट का number है आपको यह number Indian और International दोनों number system में लिख कर दोनों number system में पढ़ कर मुझे comment box में बताना है और चेक करना है कि आपने सही पढ़ा है या नहीं पढ़ा है तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में एक और बड़िया टॉपिक के साथ में थैंक यू